पाकिस्तान वोसिस श्री लंका और इंडिया से हाड़ने के बाद पाकिस्तान और श्री लंका दोनों के लिए है मस्ट विन गेम इंडिया और रड़ी क्वालिफाइब कर चुकी है और बची है तो टीम्स जिन के लिए हम मस्ट विन गेम लेकिन फिर से इस मैच में भी आप ब तूरा विडियो देख लो हो सकता है जित जो अट-लीस मदब तो जरूर होगी अलो मेलकार आप टीविश्पोस्काउटस पाट डिविज्ट लेवन दो अक्षर सही है बात मान शमी सिर्फ अक्षर और शामी क्यों उमरान हर्चल और मने सबके साथ खेलो इस पर विजन एलेवन इसकी जलग सापसे अलग दुसकी इंडिया पाकिस्तान की बात करना बहुत जरूरी है अल्मोस एक इनिंग्स रिपीट कह सकते हैं आप सेकिंड डे टो डे वंडे इंटरनाशनल वह हो गया वंडे तो था ही नहीं वह क्या आपने एक्सपेट किया थे इतना वन साइडिट कॉन्टेस हो जाएगा और पाकिस्तान का यह में रहेगा इनिंग्स नहीं नहीं अच्छी है और बोलिंग पास बोलिंग की तो हम बात करी चुके जानते हैं बट ऑन दे डे ओविसली यॉव तो प्ले वेल वेल विश्ट से भी थोड़ा सा सर्प्राइज हूँ के टॉस जीतके उन्होंने पहले बैटिंग करा है इंडिया को नोइंग के वह शाम में बॉल थोड़ा सा सीम हो रहा है प्लस बारिश है तो हो सकता है कंदिशन्स तो उनकी चॉइस थी और कितनी भी अच्छी टीम हो इप डोंट प्ल कि यूँ नो इतनी करारी स्टार्ट दी आफ्टर जो पहला मैच हुआ था और इतनी सारी बाते चल रही थी और उसके बाद को ली और राहूल परस्ट अपॉल के लोग इंचरी के बाद आके इतनी धमाकेदार हंड़ेड बनाना इतना प्रेशर गेम है फैंटास्टिक एक् पहले मैच में इंडिया ने पहले बाटिंग की थी तो इंडिया को बात करें तो उस वक्त बिल्कुल दूप निकली थी और बेस्ट करने के लिए उसके बाद में वेदर फिर से खराब हो लोगे थे और उसके बाद बारी शाहिए ब्रुकी नहीं प्रिक बाई क्या आपको लगता है पाकिस्तान इस मैच में थोड़ा सा बैक्वट पर होगा क्योंकि श्रिलंका भी हार के इंडिया के लिकिन श्रीलंका वाला गेम बहुत ही कंप्रटीटर था और श्रीलंका ने ब फ्लाक में उनके जो परिशानी है वो जादा नहीं रिस्क लेना चाहती है पाकिस्तान तो आपको लगता है थोड़ा सा एडवांटेश है श्रिलंका गो अगर मैं प्यूर्ली बोलू जो एक लिस्ट लास्ट कि हमने देखा है एक चीज ना क्लियर हो जाएगी कि जो अगर आप मुझे पूच दो शीलंगा के लिए एक है कि होम कंडिशन हैं उन्होंने बोल आउट करा है लगाता तेरा जीते भी थे पिसला इंडिया के सामने हारे जो की काफी क्लोस था तो प्रेशर फॉर देम और एक्स्पेटेशन उन्से ज्यादा है कि वह यह बिलीए प पाकिस्तान इंडिस्वन करते हैं तो आपने बार-बार एक नाम से नावगा दुरित विलाल के चुकि हम बात करते आ रहे हैं और क्यों वहां से वह बहुतनी इंडिया गेंस भी देखा और सालों साल काफी माचे श्रिलंगा को जिताने वाले हैं जिस्ट क्वालिटी के वो पहर जाती है अपके फांटेसी क्या पाकिस्तान नहीं है और आपके फैंटेसी क्या होगा आपके कि आपनों कापनी है पैंटेसी वाइज मुझे ऐसे लगता है कि इमाम थोड़ा सा इस मैच के लिए आई फील इस दूफोर रन्स और यह विकेट और शाहिद यह मैच थोड़ा सा स्पिन डौमिनेटेड़ शाहिद हो सकती है पाकिस्तान यूनौ आईसे तो हम बाबर की बात करते है बट मुझे ऐसे लगता है कि लेफ्ट आम स्पिन की जो थ्रेट है ठोड़ा बाबर के लिए थोड़ा सा मुझे लगता है कि फ्रेट नहीं है क्ैश्च बाबर के लिए हुसेम रीजन के वो शायद थरेट हमको फास बोलिंग में नजर नहीं आईगी पाकिस्तान की एक शाहिंशा के इलावा जो दो पेसर खेलेंगे में भी वो वो क्वालिटी के नहीं है नसीम शाह और हारिस रहुफ के तो उसलियास से मुझे लगता है कुसाल मेंडिस विकेट क कि अपने बात कि उनको यह वेन्यू काफी पसंद है जो हमने लास मैंच में बात की थी उनकी सबस्दा 50 यहां पर यहां पर उनको सिकेंड़ में स्टावरेज उडिया इसमें भी यहीं पर और दोनों इनिक्स में उनके नंबर्स काफी अच्छे हैं चाहिए वो पहले बाट सब्सक्राइब करें तो कुछल मेंडेस क्यों की विकटी में अच्छी चोईज होंगे अभी तक वह बड़ी पर्फॉर्मेंस आई नहीं है लेकिन जिस फॉम में है शायद वो नंबर आपको बदलते पर देखें बादी आपके काफिन से उप्शन फूर मी इस गें बाबर बाबर आजम को अगर पाकिस्तान बैटिंग फर्फ कर रहा है तो वहां पर आप टेंटे तो गोवे चालाव खान again somebody who has not performed जैसा उनसे expectation है, he's not been amongst wickets too much, runs भी नहीं बन रहे, but जो ability होती है कि batting भी आजएगी and then second innings में spinners को जो you know advantage मिलता है तो वो वाला piece है जहां पर मैं expect करूँगा इफ श्री लंका is batting first then you know थोड़ा सा tempted हों की बले लागे जो पिछले के में मनें performance लेकी थी और similar wicket रही, तो वहां पर थोड़ा सा tempt हो सकता हूं to go with him as my you know vice captain, otherwise शादाप खान batting first शादाप खान मेरे भी captaincy choice में जरूर रहेंगे especially अगर वो पहले batting कर रहें, क्योंकि तब आपको पता है कि थोड़ी fantasy value बढ़ जाती है और थोड़ा vulnerable लगा है पाकिस्तान का middle order अगा, सल्मान में रिसेंटली एक जुरूर के इस runs किये थे पर उसके बाद को बड़ी पारी आई नहीं थोड़ा dip होगा है, वो runs आपको दिखे नहीं है, तो शादाप खान लेकिन अगे इस साइड स्पेशली बाटिंग करते हुए एक अच्छे उप्शन हुए कि रिसेंटली काफी रंस उन्होंने जो आए हैं बड़े वो बाटिंग करते हुई आए इसके लाब विलागी की बात किया और हर मैच में हम बात करते हैं, अभी भी एक अच्छे उप्शन है, ऐसा नहीं है कि एक माच आप पांच वेकेट और कुछ रंस कर दी है, तो शायद वो जो एक अच्छे इनिंग थी वो निकल चुकी है, बहुत ही क्वालिटी प्लेयर हैं और आप उनसे कुछ रंस और एक यहां, बिल्कुल होंगे, इस तरह कि अगर पिछ होगी, तो विदाउट अडाउट वो कैप्टन सी ऑप्शन भी बन जाते हैं, पाकिस्तानी जनरली इतने अच्छी स्पिन खेलती नहीं है, उनका खास करके जो मिटल ओडर है, और जिस कौम में है वो, तो बैटिंग से भी थोड़ा सा रहूंगा कि यूनो बहुत वाइली कस्टमर है, जगर पिछ में हेल्प होगी, तो उनके दस और अगेन आपको दो तीन विक्टे दिला सकते हैं, तो दुनित विला लगे तो आपिसली हैं ही, बट मैं मुहमद नवाज भी अगर इस तरह के पिछ होई ही, तो ड उसाम अमीर दोनों से एक जरूर आपको खेलता हुए देखेगा, जो भी खेलता है मेरी टीम में जरूर होगा, दोनों बाटिंग बाकप देखें, नवास के साथ में उसाम अमीर काफी इची फॉर्म में रहा है, विकेट से भी पिक कर रहे हैं, और इससे पहले वो रंस भी पर भी आप उमीद कर सकते हैं निकलेगी, बट फिलाल फोरकाश काफी खराब है, और अगर मैच नहीं होता है, तो फिर से नियर श्री लंका का फाइनल आपको देखने को मिलेगा, श्री लंका ओलरी डिफेंडिंग चांपिन से, अधी भाई, आपके लिए वाई रिस खाय अगर बात करूँ, तो वहाँ पर मैं चाहित असलंका के साथ जाना प्रिफर करूँगा, मिल ओर मैं बैटिंग करेंगे, मुझे लग रहा है कि वहाँ पर जैसे मैं पहले भी कहा था, मुझे काफी पसंद आते हैं ये प्लेयर, पिछले गेम में तो बॉलिंग के थूप उन काफी बढ़िया रहा है, 14 इनिंग्स में 30 विकेट्स हैं इस साल में, बेस्ट पार यह है कि इन 14 इनिंग्स में केवल दो बार विकेट्स रहें, तो एक हाथ दो विकेट्स तो पक्का लेकर जाएंगे, इन फाक्ट सिक्स ताइम्स पिगड़ थी और मोर विकेट्स, तो इन्टरनाशनल में को अटली विकेट्स है, लीजिए आपके बेस्ट पेजान बेते हैं जो कि बहुत सारे बोलर्स के अगर आप बेस्ट विकेट्स देखेंगे हैं, तो बहुत दिलदाल हो गया, उनके नमबर्स भी देखेंगे, विद बैट तो यहां पर बहुत अच्छे उनके सब्सक्राइब उनके भी प्रेमदास हमाएं जिस्ट लाइक कुछ नमेंडेस तो बाटिंग फॉर्स बाटिंग सेकेंड दो हम आपको वैल्यू देते हैं क्योंकि अब बोलिंग कर रहा है अगर सेमिलर विकेट रहा तो बोलिंग आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर पाकिस्तान में अगर वाइड कर सकते हो एवन दो थोड़ा सा रिस्क है क्योंकि हमने देखा है कि वुम्रा ने भी विक्टे लिए हैं और दूसरे फास बोलर्स ने भी लिए बट शायद पाकिस्तान में अगर अगर उनको विक्ट मिली तो शुरू में मिलती है अगर उनको विक्ट में तो उनको बहुत मार पड़ती है तो फास बोलर्स आज जनरली अगर दे प्लेस तो वर्ट मेरे हिसाब से क्योंकि यहां पर ऐसे लगता है कि स्पिनर्स विल डॉमिनेट स्पिनर्स विल बोल मोर तो उस हिसाब से मेभी आप थोड़े पास बोलर्स आप अवर्ट कर सकते हो वसीम जूनियर शायद हो सकता है नजर आए उसके अलावा ऐड़ों नसीम शा का क्या स्टेटस है तो उनकी जगा पर कौन आता है तो वो प्लेस को मेभी आप अवर्ट कर सकता है मेरे हिसाब से तो वसीम सीनियर वसीम जूनियर को ओड़ कर रहे हैं जी हाँ प्रॉइबली मुझे ऐसे लगता है एवन दो वो डेथ के अच्छे बोलर है और शायद थोड़ा बैटिंग करते हैं वहां पॉइंट्स देते हैं अगर शाहनवाज दहानी कहलते हैं तो मैं डेफिनिटी उनक अब शाहनवाज दहानी और जमान जो है तोनों अजब बैककप आए है रिप्लेस्मेंट नहीं है क्योंकि पाकिसान रिप्लेस्मेंट अभी तक नहीं लिया है क्योंकि उन्हें लगता है कि एक अफ्टे तक दोनों ठीक होई जाएग नसीम शाहरे सरौफ तो जादा हो चां तो वहां पर दिमुत करुण नरत ने बूलना शायद शायद मोस्स पीपल उनको पिक भी ना करें पर मेरे लिए पतुन निसंका होंगे वो प्लेयर जिनको मैं इस केम से अवाइड करना चाहूंगा इस मेरी फैंटेसी टीम से प्रैमेरली यून थोड़ा सा स्टगल करें व अब जो देख रहे हैं जो समझदार है उनको ने शायद निसंका को कैटन भी बना दे बट अट लोगों ने लिखना अल्री टाइप कर दिया ग्रणी कैटर पर तो निसंका पिक कर लिए 100 बारती तैंकि तो नहीं अगर ओपनेस का फॉर्म देखे तो क्वालिफाइस में बह सक्सेस्फुल थे लेकिन दूनों के ही रंज इस टॉनरमेंट में अभी तक देखने को नहीं मिलें करना रत ने जो की क्वालिफाइस में बहुत अचब फॉर्म कर रहे थे यहां पर एक बड़ी पारी आइडिया ने संका फिर भी एक इनिंग के लिए दूनों ही 50-50 कॉल है सब्सक्राइब करना चाहेंगे बट अगर आप एक्ट्राइब के साथ जाना पड़ेगा बहुत ही ट्रकी वाल है पर एक ही पिक करना हुआ तो कौन सा होगा बाटिंग तो यहां चाहिए सब्सक्राइब करणा चाहें यार मैंने कुसाल में इसको बनाए अपना क्यपनिसी आप्शन तो मैं उसी को पिक करूंगा बट अगर चॉइस हो दोनों को पिक करने की तो मैं रिज्वान को भी करूं बस भी थोड़ा गेम में जाधा रहते हैं और दोनों और एक करना हो तो कौन दोनों रिजवान को आइधर स्नेयरों में लेके चलूंगा इधर बैटिंग सेकेंड इफ मेंडिस चेस कर रहे हैं तो में भी आइवुड बी टेंटेट कि महां पर मेंडिस को ड्रॉप करके तो एक इनिंग खेली थी बैट कोई करते हैं जो आपको पता ही है और बाकी बैटर्स की बात करें तो इमा मुलक एक बहुत अच्छे ऑप्शन है जो कि हमने एक अप्टिंसी ऑप्शन में भी देखा है इमा मुलक के साथ में एक पैटर रहा है रिसेंदी 2023 में देखेंगे चे बार वह बिट्वीन जिडियो दूटीफाइव आउट हुए या तो करते हैं तो कुछ नहीं करते हैं और कड़ता हैं तो फिर बहुत बढ़ा करते हैं पांच बार 50 क्या है जो 2018 ने जो अगर पिक कर रहे हैं तो फिर एक बड़ी पारी आप उमीद कर सकते हैं अगर जो कि इस वेन्यू पर दो बार बैटिंग फिस्टी मरी है अगेंस पाकिस्तान उनका रेकॉर्ड भी अच्छा नहीं है तो आइडिली आप पिक करना चाहेंगे तीन इन्वेसे एक अलड़ी आप पिक कर चुके हैं दो बैटर कौंज है वजी मिद्धार आप से स्टाट करते ह तो अबिसली जो हमने बात की थी इमाम को तो मैं रखूंगा क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि वो थोड़ा बनाएंगे रन ड्यू है काफी टाइम से और तीसरे आप्शन एक्चुली विक्रमा सदर विक्रमा और चरीद असलंका यह दोनों के अंदर से थोड़ा है मैं एक्चुली चरीद असलंका की तरफ जाओंगा क्योंकि अगर वो बोलिंग करते हुए नजरा है तो वहां भी आपको पॉइंट दे सकते हैं अगें स्पिन अच्छा खेलते हैं स्वीप खेलते हैं और तर्निंग ट्रैक पर मुझे लगता है कि थोड़ा सा बेटर आप् कि मेरी टीम में भी जुरूर आपको इमाम अलग दिखाई देंगे तो बाबराज़ा में मौलग दो स्पॉट हो गई है तीसरे आपके लिए कौन असलंका वेरी क्लिए कि मैं असलंका क्या जाओंगा उस सिनारियो में जहां पर मैं कुशल मिंदिस को ड्रॉप कर रहा हूं सब की टीम में मिलेंगे शादा आप खान देंज दिसिल्वा दुरित फिल्लाल के वैसे हर बार करना चाहिए तो कर सकते हैं बट हर बार जैसे हम बोलता हम बाटिक उनके साथ में बहुत ही इंपटिबल है बाटिंग वाका आप कहने को देते हैं बट रिसेंटी बहुत बहुत जादा एफेक्टिव दोनों ही डिपार्टमेंट से अभी तक नहीं दिखें बट क्योंकि पूरे ओस कर रहे हैं बाटिंग भी कर रहे हैं लंगा प्रेमिर लीग ठीक जाग गया था उनका जरूर टीम में तो रहेंगी अब चौथे ऑप्शन आपके पास में शना का सब्सक्राइब करनेशन और अफकॉस बारिश सब्सक्राइब कर रहे हैं अभी तक नस्तीम शाह और है आपको देखेंगे एक तो क्योंकि अगर आप देखेंगे फिलाल पाकिस्तान के पास स्क्वार्ड में सिर्फ एक है वो है मौमद असीन जो की ज़रूर खेलेंगे अभी तक ऑफिशली आए नहीं है स्कॉड में दहानी और जमान खान तो वह रिप्लेस्मेंट नहीं है बाकप है स्कॉड में जो की स्कॉड का पार्ट अक्शली है नहीं तो चलते हैं बाकी की ऑप्शन है उसामा मीर अगें ब स्कॉड नहीं तो बलुट करें चाहिं तब यह अगर पाकिस्ताने स्कॉड नहीं चाहिए उनकी जो भी उनका में उनके दावट है मैसे आप यह दिरह दू चौदा बार बोल उटके है च्रिलंगा ने उतरा सौड़ा मैं तो एक बोलिंग प्रस्न आको जरूर रखना वाओ तो अगर नसीम शाह और हारी स्रॉफ दोनों ही नहीं नहीं खेलते हैं तो कौन खेलता है कि दानी होगा तो मैं नहीं लोगा लेकिन जमान खान मुझे लगता है कि कि देट में अच्छी बोलिंग करते हैं पतिराना उनको मैं रखूंगा उसके अलावा तो मुझे लगता है कि थोड़ा मुश्किल होगा किसी और को एड़ करें यह मुश्किल आपके अभी कुल नहीं होगी जब टीम बनाएंगी क्योंकि हम और ही सारे नंबर आपको दे चु प्रेटिक्शन आज तक कि इंडिया पाकिस्तान फाइनल एश्या कप में कभी नहीं हुआ है लगता है इस बार होगा या फिर इस बार भी जिलंगा ने लास्ट टाइम किया था बिलकुल किसी ने चांस ही नहीं दिया था और वह फाइनल तक जीत प्र फाइनल में भी तो उस वजासे मैं थोड़ा सा वह हूँ और श्रीलंका मुझे लगता है कि होम कंडिशन में थोड़ा सा देंजरस थीम है और पाकिस्तान विद फास्ट बोलस थोड़ा सा वो डिपलेटेट टीम तो होगी प्लस उनका बैटिंग का फॉम और जैसे मैंने का तो इंडिया की लॉस कहीं न कहीं थोड़ा वो डेंट तो करेगी इसमें कोई डाउट नहीं है तो मैं थोड़ा सा एप्रिहंसी हूँ के इंडिया पाकिस्तान फाइनल बट वह 2017 की मेंचे चैपिश्चों की याद आती है तो पहला मैं जीते हैं कि हमने लीग में उनको इसी तरह से हराय था और फिर फाइनल हुआ था तो उस लेलाज से मैं थोड़ा सा एप्या इस अधिक भाई इंडिया-पाकिस्तान इंडिया-श्री-लंका फाइनल को अभी फिला फाइनल पी चलते हैं बाद में जब फाइनल का प्रिवीव करेंगे तब कुछेंगे आप से इंडिया-पाकिस्त में एक और मैच है अमदाबाद के तो अगर आप परिशान हो चुके टिकेट्स नहीं मिल रहे हैं तो ओफिली मिल जाएं यह दूआ करेंगे आपके लिए और यह भी कि आप इंडिया को जीते वह दिखें जैसे मैं देख्या है विजन 11 ताप से अलग तो आज के लिए तना ही और हम मिलेंगे आपको नेक्स प्रिवी के लिए अपकी तक कैसे लगए वीडियो सा आप कमेंट करके बता सकते हैं बहुत बहुत शुक्या वेश्चिन जब प्रतिक से आपकर समय देने के लिए था थैंक यू थैंक यू